नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे चैनल Report Panda में। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि punjab national bank अपने ग्राहकों को मात्र दस हज़ार रुपये जमा करने पर सोलह लाख छब्बीस हज़ार रुपये की नगद राशि दे रही है, वो भी आपके सीधे सीधे खाते में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा पीएनबी की इस अनोखी स्कीम के बारे में, जिसमें आप मात्र दस हज़ार रुपये जमा कर पा सकते हैं सोलह लाख छब्बीस हज़ार रुपये। तो दोस्तों फटाफट मैं आपको पीएनबी की इस स्कीम को समझा देता हूं कि कैसे आपको अप्लाई करना है, इस स्कीम को कितने रुपए से आप स्टार्ट कर सकते हैं, कैसे आपको आवेदन भरना होगा, क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए इस स्कीम का को फ़ायदा लेने के लिए, नॉमिनी फैसिलिटी है कि नहीं, टीडीएस कितना कटेगा और टैक्स बेनिफिट है कि नहीं इस स्कीम के ऊपर, इस स्कीम को एक शहर से दूसरे शहर में ट्रांसफ़र कर सकते हैं कि नहीं, तमाम जानकारी और पीएनबी की इस अनोखी स्कीम से जुड़ी पूरी प्रक्रिया आपको मैं बताऊंगा विस्तार से। तो दोस्तों अगर आप भी पी punjab national bank यानी पीएनबी की इस प्लान का फ़ायदा लेना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट में अपना शहर का नाम लिखकर बताएं। और दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल Report Panda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर ले। तो दोस्तों पहले हम आपको बता देता हूँ PNB RD plan criteria detail, age limit. दोस्तों पीएनबी का आरडी लेने के लिए कोई एज लिमिट नहीं रखी गई है। अगर आप चाहें तो आप अपने बच्चे के नाम पर भी आप ले सकते हैं RD. Even senior citizen member भी पीएनबी का Recurring Deposit ओपन कर सकता है। मिनिमम अमाउंट सौ रुपया से दोस्तों आप स्टार्ट कर सकते हैं। इसका मतलब कि आप पर मंथ सौ रुपया से आरडी स्टार्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम अमाउंट, यहाँ पे दोस्तों मैक्सिमम अमाउंट का कोई लिमिट नहीं रखी गई है, आप कितना का भी पीएनबी में आप आरडी ले सकते हैं, ये आपके ऊपर है। इसी प्रकार मिनिमम टेन्योर क्या है, तो दोस्तों मिनिमम टेन्योर सिक्स मंथ्स रखा गया है, मतलब कम से कम आपको छः महीने के लिए आप आरडी आपको लेना पड़ेगा। मैक्सिमम टेन्योर वन ट्वेंटी मंथ्स, मतलब कि आपको मैक्सिमम दस साल के लिए आपको आरडी लेना पड़ेगा। प्री मैच्योर विड्रॉल अलाउड है, लेकिन इसके लिए कुछ आपको चार्ज देनी होगी। लोन फैसिलिटी अवेलेबल है दोस्तों, अगर आपको कुछ पैसे की ज़रूरत पड़ गई तो आप अपने आरडी के जमा बैलेंस के ऊपर आप ओडी या लोन भी आप ले सकते हैं। नॉमिनेशन फैसिलिटी अवेलेबल है दोस्तों, आप आरडी ओपन करते समय किसी को नॉमिनी आप ऐड कर सकते हैं। दोस्तों अब हम जानेंगे PNB recurring deposit RD interest rate 2021 के बारे में, मतलब अभी इस आरडी स्कीम जो पीएनबी में है उसके ऊपर अभी latest इंटरेस्ट रेट कितना मिल रहा है।
तो PNB RD interest rate 2021 latest जो है, अगर आप एक साल के लिए आरडी ओपन करते हैं तो जनरल सिटीजन लोग के लिए 5.20 परसेंट, वहीं सीनियर सिटीजन लोग के लिए 5.70 परसेंट रखा गया। वहीं अगर दोस्तों अगर आप एक साल से तीन साल के लिए लेना चाहते हैं तो जनरल लोग के लिए 5.20 परसेंट, वहीं सीनियर सिटीजन लोग के लिए 5.70 परसेंट। वहीं दोस्तों अगर आप तीन साल से लेकर पाँच साल के लिए आरडी लेना चाहते हैं तो जनरल लोग के लिए 5.30 परसेंट, वहीं सीनियर सिटीजन लोग के लिए 5.80 परसेंट। वहीं दोस्तों पाँच से दस साल के लिए अगर आप लेना चाहते हैं तो जनरल लोग के लिए 5.30 परसेंट, वहीं सीनियर सिटीजन लोग के लिए 5.80 परसेंट रखा गया है। दोस्तों अब हम जानेंगे रिटर्न्स ऑन PNB RD के बारे में, मतलब कि आपको कितना मिलेगा अगर आप आरडी लेते हैं। दोस्तों अगर आप एक हज़ार रुपया से आप आरडी स्टार्ट करना चाहते हैं एक साल के लिए, तो जो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट रखा गया है 5.20 परसेंट एक साल के लिए, तो आपको मैच्योरिटी मिलेगा बारह हज़ार तीन सौ तैंतालीस रुपया। वहीं दोस्तों अगर आप दो हज़ार रुपया से आरडी लेते हैं पीएनबी बैंक में तीन साल के लिए, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 5.20 परसेंट के हिसाब से जो आपको मैच्योरिटी बनेगा वो अठहत्तर हज़ार छियालीस रुपया बनता है। वहीं दोस्तों अगर आप तीन हज़ार रुपया से आरडी स्टार्ट करते हैं पीएनबी बैंक में, तो चार साल के लिए आप मान लीजिए कि चार साल के लिए आप आरडी लेना चाहते हैं तो 5.30 परसेंट के हिसाब से जो आपका मैच्योरिटी बनेगा वह एक लाख साठ हज़ार छः सौ उनचालीस रुपया बनेगा। वहीं दोस्तों अगर आप चार हज़ार रुपये से आरडी स्टार्ट करना चाहते हैं पीएनबी बैंक में पाँच साल के लिए, तो आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट 5.30 परसेंट के हिसाब से जो आपको मैच्योरिटी मिलेगा वो दो लाख पचहत्तर हज़ार एक सौ साठ रुपया मिलेगा। वहीं दोस्तों अगर आप पाँच हज़ार रुपया से आरडी लेना चाहते हैं, स्टार्ट करना चाहते हैं पीएनबी बैंक में दस साल के लिए, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 5.30 परसेंट के हिसाब से जो आपको मैच्योरिटी मिलेगा सात लाख इक्यानवे हज़ार चार सौ अस्सी रुपया। वहीं दोस्तों अगर आप दस हज़ार रुपये से कोई सीनियर सिटीजन व्यक्ति दस साल के लिए आरडी लेना चाहता है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 5.80 परसेंट के हिसाब से जो मैच्योरिटी बनता है वह सोलह लाख छब्बीस हज़ार चार सौ छिहत्तर रुपया मिलेगा। दोस्तों दोस्तों अब हम जानेंगे tax benefits on PNB RD and TDS के बारे में। दोस्तों अगर कोई भी नॉर्मल सिटीजन अगर उसका चालीस हज़ार से ज़्यादा का इंटरेस्ट बनता है in a single financial year, तब आप उसका टीडीएस कटेगा। वहीं सीनियर सिटीजन लोगों का पचास हज़ार रुपये ज़्यादा का इंटरेस्ट बनता है in a single financial year, तब टीडीएस कटेगा। लेकिन अगर आप आरडी लेते समय 15G या 15H फॉर्म सबमिट कर दिया है तब आपको टीडीएस नहीं कटेगा। और दोस्तों मैं बता देना चाहता हूँ टैक्स बेनिफिट के बारे में, तो Recurring Deposit जिसको आरडी बोलते हैं इसके ऊपर टैक्स बेनिफिट नहीं मिलती है धारा 80C के तहत। दोस्तों अब हम जानेंगे how to open RD account in Punjab National Bank. दोस्तों चाहे तो आप कोई भी नियरेस्ट पीएनबी ब्रांच में जाकर आप आरडी ओपन कर सकते हैं, या फिर नहीं तो आप अगर आप पीएनबी का नेट बैंकिंग यूज करते हैं तो आप ऑनलाइन आरडी ओपन कर सकते हैं ईजिली। दोस्तों अब हम जानेंगे documents required to open PNB RD account.
तो दोस्तों, अगर आप पीएनबी अकाउंट होल्डर्स हैं या केवाईसी अपडेटेड है तो कोई भी डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप आरडी लेते समय पीएनबी में, लेकिन अगर आप आरडी लेते हैं पीएनबी में और आपका सेविंग अकाउंट नहीं है पीएनबी में, तो आपको KYC, address proof, one photo, PAN card and bank account details आपको देना पड़ेगा। तो दोस्तों, अगर मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के बीच, और कुछ डाउट्स है तो आरडी प्लान से रिलेटेड तो आप कमेंट कर पूछ सकते हैं। और दोस्तों, मेरे इस चैनल Report Panda को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.